Astrology Simpliyfied में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे नौकरी के बारे में। नौकरी में हम बात करेंगे कि जो जॉब चेंज होने का या ट्रांसफर होने की स्थिति को आपकी कुंडली में कैसा देख सकते हैं। तो जो भी जातक और जातिका हैं, अपनी कुंडलियों में जो हम बताने जा रहे हैं उसे अवश्य देखें और उससे आप आकलन कर सकते हैं और वो संभावनाओं को आप देख सकते हैं। तो सर्वप्रथम जब लग्न है आपका व्यक्तित्व है, ठीक है, फिर उसके बाद में दसवां भाव जो है हमारा कर्म स्थान है, कार्य क्षेत्र है। तो दसवें भाव का जब संबंध आपका तीसरे भाव से बनता है या पांचवें भाव से बनता है या नौवें भाव से बनता है, तो इनकी जब भी दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा चलेगा तो आपका जॉब चेंज या ट्रांसफर होगा। क्योंकि तीसरा भाव जो दर्शाता है कि अपना जो चौथा भाव होता है वो आपका घर है, आपका अभी जहाँ रह रहे वो है, तो उसका बारहवां थर्ड है। तो जब इसकी दशा अंतर्दशा चलेगी तो ये भी चेंज दिखाता है। फिर पांचवा भाव के जब मान लो दशा अंतर्दशा चलती है तो ये छठे भाव से बारहवां भाव है, तो छठा भाव हमारी सेवा का है, हम जो सेवा कार्य कर रहे हैं तो उसका चेंज दिखाता है, वो ट्रांसफर दिखाता है। ऐसे ही नौवां भाव की जब दशा अंतर्दशा चलेगी तो वो दसवें भाव का आपका चेंज दिखाता है। तो दसवें भाव का ट्वेल्थ है, तो ये भी आपका चेंज और ट्रांसफर दिखाता है। तो इस तरह से आप अपनी कुंडली में सरल तरीके से देख सकते हैं। अगर हम देख सकते हैं कि दसवां भाव जो है हमारा कर्म क्षेत्र है, वहां से द्वादश भाव का में अगर उसका संबंध बनता है तो ये दिखाता है कि आपका जॉब जाने का योग बना देगा, या फिर वो फ्रिक्वेंटली चेंजेस जॉब सिचुएशन को भी इसी से देखते हैं। तो दसवें भाव का जब संबंध बारहवें भाव से हो जाता है। अगर आपका शनि ग्रह जो है वो आपके संबंध चौथे भाव से बनाए, सातवें भाव से बनाए या दसवें भाव से बनाए, तो शनि का क्या है, वो स्टेबिलिटी देता है। तो जब भी शनि का संबंध इन भावों से बनता है तो वो आपको जो स्टेबिलिटी रहता है और एक ही जगह पे आपका जॉब बना रहता है। इसी तरह से हम देख सकते हैं कि जो लग्न है और दसवां हाउस है, इनका अगर रिलेशन बन रहा है नौवे भाव से या तीसरे भाव से तो ये भी एक ट्रांसफर दिखाता है आपका। तो इस तरह से आप अपने कुंडली में जो बताया है उसको जरूर देखिए और वो इंडिकेट कर रहा है कि आपका ट्रांसफर या चेंज इन जॉब है। इसी तरह से बारहवां भाव जो हमारा विदेश का है और नौवां भाव भी हमारा विदेश का है, तो बारहवें भाव और नौवें भाव ये जब दसवें भाव से संबंध बनाता है तो ये जातक को विदेश में आपको सक्सेस दिखाता है। तो ये इस तरह से आप देख सकते हैं। तो relation between twelfth house, ninth house and lord of ten house and lord of ninth house form, then person get success in the foreign country. इसी तरह से आप देख सकते हैं कि अगर कुंडली में दसवें घर का और बारहवें घर का रिलेशन बन रहा है तो पर्सन को हमने अभी बताया कि वो विदेश की कंट्री में सक्सेस दिखाएगा आपका। अगर चौथे भाव का पे, चौथे भाव पे अगर पाप ग्रहों का प्रभाव हुआ, मान लो चौथे भाव पे राहु है, मंगल है, ऐसे जो भी पाप ग्रहों का प्रभाव आएगा तो ये दिखाता है कि आपको रेसिडेंस में चेंज करा देगा आपका। तो ये आप देख सकते हैं अपने कुंडली में। तो अगर जब भी इन सब ट्रांसफरों में की जो चीज़ें बताई है, इसमें अगर लग्न का इन्वॉल्वमेंट होता है तो उसमें आपको अच्छा फील होता है, क्योंकि आप एक खुद इन्वॉल्व है। इसमें अगर दूसरा भाव जो है धन भाव है और मान लो ग्यारहवां भाव लाभ भाव है, तो इनका अगर वहाँ पे इंफॉर्मेशन, इनकी दशा अंतर्दशा चल रही हो और दसवें भाव से संबंध बनाएँगे तो आपको इसमें फाइनेंशियल जो है उसमें पैसे का गेन मिलेगा। तो और मान लो दसवें भाव का छठे भाव जो सेवा भाव से संबंध बन रहा है, इनकी दशा अंतर्दशा चल रही होगी, तो ये दिखाता है कि आप अथॉरिटीज होंगे, मतलब आप कोई कंपनी में अथॉरिटी की जॉब करते होंगे। तो ये छोटी-छोटी जानकारी थी जो हमने बताया। और इसमें भी आपको देखना है कि जब भी टाइमिंग होंगे वो जब होंगे कि गुरु और शनि का जो ट्रांजिशन है हर हॉरोस्कोप में, जब वो इनका संबंध तीसरे भाव, छठे भाव, बारह भाव से बनेगा या चंद्रमा से भी छठे, तीसरे, छठे, बारह भाव से बनता है तो ये भी ट्रांसफर का इंडिकेशन देता है गोचर के द्वारा। तो जब भी दशा, अंतर्दशाएं, प्रत्यंतर दशाएं, जो भाव हमने बनाया बताया, पहला भाव, चौथा भाव, पांचवा, सातवां, नौवां एंड दसवां भाव की चलेगी तो जॉब ट्रांसफर की संभावनाओं को बढ़ा देता है। ये आप अपने उसमें देख सकते हैं। अगर आपका जो भी प्रेजेंट प्लेस से दूसरी जगह जाने का चांस होता है तो उसमें तीसरा, दसवां, बारह भाव का इन्वॉल्वमेंट होता है। राहु केतु भी जो रहते हैं सातवें दसवें भाव को प्रभाव में डालते हैं तो चेंजेस कैरियर में करवाते हैं ये। इस तरह से जब भी गोचर में इस तरह का राहु केतु का संबंध होगा या गोचर का संबंध राहु केतु का गोचरी संबंध सप्त भाव और दसवें भाव होगा तो ये कैरियर में चेंजेस को दर्शाता है। तो हमने आज जाना कि किस तरह से आप अपनी कुंडली में ये सब परिस्थितियों को देख सकते हैं और नौकरी की जो आज की परिस्थितियां हैं उसमें आप अपने कुंडली को देखें। जितना ये इंडिकेशंस अगर मिल रहे हैं तो आपको ऐसी सिचुएशन आने के योग बना देंगे। तो सेपरेशन के लिए फ्रॉम the job के लिए हमने बोला कि लॉर्ड और जो दसवें भाव का है वो अगर गोचर में भी छठे आठवें बारह भाव से संबंध बनाता है, या वो लग्न से हो या मून से छठे आठवें बारह भाव का से टेंथ का हाउस का लॉर्ड का बन रहा होगा तो ये भी सेपरेशन करता है करंट जॉब से, ये गोचर के हिसाब से। तो आज हमने जानने का प्रयत्न किया कि किस तरह से आप अपनी कुंडलियों में ये पोजीशन को देख सकते हो और जान सकते हो कि आपका जॉब की स्थिति ये किस तरह की रहेगी। आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहा हो तो हमारे जो चैनल है Astrology Simpliyfied को सब्सक्राइब कीजिए और आपको वीडियो पसंद आ रहे हो तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपने हमारे वीडियो को लाइक किया, शेयर किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।